इम्रान खान और पाकिसान आमी वो एक ही जो कॉइन है न उसके दो अलग अलग हिस्से हैं हमारे लिए वो दूनों ही मतलब डेंजरस ही हैं इम्रान खान के अगर आप इडियोलॉजी देखें तो वो क्या बात करता है इस यह है कि वो पाकिस्तान से अलग करें खाइबर पक्तूनख्वा को और उसको मिला दें अफगानिस्तान के साथ और फिर एक अपना पश्टूनिस्तान बनाए जहां पे जो पश्टून से उनकी हकोमत होगी और एकदम से और यह बोलेगी भाई ऐसे करते हैं ना यह मतलब क कुछ भी decision overnight ले लेते हैं तो बहुत साथ कहीं से पैसा आ जाए तो बोले हम कडा देते हैं इलेक्शन बट कैसे कराएंगे ना जो जो इम्रान खान की पार्टी के जो निकल गए जो लोग बलोच लिबरेशन की जो भी splinter groups हैं या फिर जो parent organizations जो शुरू से हैं उनके साथ अब उन्हों ने भी बलोच जो insurgent group I mean there's no doubt कि जो TTP है वो लेटली काफी grow कर रही है और पाकिस्तान का जो internal turmoil है जो उनका खुद का अंद्रूनी जो सियासी बहरान वैसे तो वो हमेशा ही चलता रहते है पर अभी वो it's at its peak तो उसका फायदा बहुत सारी इस किसम की जो organizations हैं जो पाकिस्तानी state की against war wage कर रही है वो उसका भरपूर फायदा उठा रही है तो of course they are forging alliances with baloch liberation or insurgent groups यह तो काफी देर से चलता आ रहा है कि वो TTP और जो बलोच liberation की जो भी splinter groups है या फिर जो parent organizations जो शुरू से हैं उनके साथ अब उन्होंने भी बलोच जो insurgent groups है उन्होंने भी एक umbrella के अंडर वो आ गए है पहले वो अखेले अखेले लड़ते थे तो वो एक umbrella के अंडर आ गए है और जो TTP है that is primarily that's what they claim I won't say कि वो ऐसा करते हैं but they claim to be primarily representing the aspirations of the Pashtun community in Pakistan उनके हिसाब से वो जो पश्टून जो लोग है पाकिस्तान में रहने वाले उनकी शिनाक्त की लड़ाई वो लड़ रहे है या फिर उनको protect करने की भी वो कोशश कर रहे है ऐसी बहुत सारी organizations है कुछ हैं जो mainstream politics में हैं जो political struggle कर रही हैं within the पाकिस्तानी boundaries they're not seeking separation from Pakistan बट वो हकूप की लड़ाई कर रहे है ठीक है जैसे हो गया यह पिश्टून तहाफूस movement यह हो गए political side फिर militant organizations हैं जैसे TTP जिसको Pakistan ने एक terror group designate किया हुआ है उनके उपर globally भी बहुत sanctions है तो of course उनका agenda यह है कि वो Pakistan से अलग करें खाइबर पक्तूनख्वा को और उसको मिला दें अफगानिस्तान के साथ और फिर एक अपना पश्टूनिस्तान बनाए जहां पर जो पश्टून से उनकी हकोमत होगी और जिस तहां का भी लाइस्ट्राइल वो लोग मिजॉरिटी उनकी पसंद करती है उसको वहां पे establish करेंगे तो उनकी कोशिश यह है कि हम forces को join करें विद दे बलोच ताकि together they emerge as a stronger force और जो पाकिस्तान की हकोमत है या फिर जो उनकी military establishment है उनको जादा सादा तंग कर सके तो मेरे पास ऐस सच कोई नहीं है मैंने जब आपने बताया तो मैंने चेक किया तो कुछ राइट विंग एकांट्स हैं इंडिया के जो से कह रहे हैं कि उन्होंने वहां पे administration ही बना ली उन्होंने उसको कह दिया कि यह free ही हो गया है अब यह हमारे अंडर आ गया है मतलब ऐसे यह चीज़े होती रहती है टीटीप ने खाइबर पक्तूनख्वा जैसे जो provinces है वहां पे इतने जादा हत्यार है लोगों के पास इम्राइन खान की खुद की जमात की लोग इसके बारे में बात करते रहे है शाबास गिल भी पहले नहीं धंकी देते थे कि अगर खान को पसे पंजाब में हाथ लगाया है तो उसको बचाने वाले फिर वो पक्तूनख्वा से आएंगे वहां पे हर किसी के बात हत्यार है तो इससे वेरी डिफिकल्ट काइंड उसको हवा मिली है और बलोच ग्रूप्स और जो टीटीपी है ये इकठे बहुत जगा अटाक्स करते हैं जॉइंट इनके बहुत सारे operations होते हैं and they keep declaring independence in one village or one city from you know another like from time to time so I don't think we should read too much into it even though we would like to but the Pakistan armed forces are able to kind of fight them to some extent yeah so now in Pakistan के सामने कई सारे से crisis हालकि बहुत वक्त से रहे लेकिन अभी लेकिन IMF भी कोई किसी तरह की कोई रियायत नहीं दे रहा है पाकिसान को तो आखर पाकिस्तान की जो condition है इसका solution या सुर्टिहाल किसान से आपको सुलचते वे देख रहे हैं I think जो जैसा चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा the Chinese have already given them a nod कि कुछ उन्होंने पैसा release करने की बात already करती है क्योंकि उनको समझ में आ गए कि IMF से इनको तो relief जो है वो नहीं जतना मुझे समझ में आ रहा है मुझे नहीं नजर आ रहा कि इनको IMF relief देगा because आप किसी एक organization को कितनी बार आप फूल कर सकते हैं और कितनी बार आप एक narrative चल आ सकते हैं कि भाई American lobby और Indian lobby जो है वो IMF को मना करिये हमें आप ताकि वो हमें पैसे ना दें जो IMF है उसमें बहुत सारी countries है उसमें सिर्फ इंडिया और अमेरिका नहीं है ठीक है हर country की contribution होती है of course America is one of the top contributors if not the biggest contributor I think शायद सबसे बड़ा contributor है but उसमें बहुत सारे मुल्क हैं जिनका सबका एक से होता है और मतलब अगर किसी को यह लगता है कि IMF में बेवकूफ लोग बैठे हैं और वो इस पर ले लेते हैं जब लॉटाने की बाद आती है तो आप आएं बाएं शायें करते हैं आप कभी उनको एक लॉलिपॉप देते हैं कभी दूसरा देते हैं तो वो कितनी बार आप उनको फूल कर सकते है न और फिर जो इनकी इंटर्नल जो पुलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसके बाद कौन यह रिस्क लेगा अब लुक ए इम्रान खान जब से वो प्राइम मिनिस्टर आफिस से उनको निकाला गया वो बार बार IMF को बील करते थे कि इनको पैसे मत देना जो भी कि वहां की जो निकरान हकूमत जो इनको पैसे मत देना जो पाकिसान मिलिटरी को जो है आप यूएस एड ना दे क्यूंकि यह लोग तो यहां पे डिमॉक्रसी को खतम करने पर तो ले हैं कि मतलब यह चीज जो है आर्मी में इसकी वज़ा से बहुत जादा वहां पे लोग अंसेटल हो गए कि वह यह अब उनके फाइनाशिल इंट्रेस्ट को हर्ट करना शुरू हो गया ना सब्सक्राइब करना शुरू है तो इम्रान खान ने बस क्या किया है कि वह पर्दा हटा दिया है और वह उसने अपने खुद के मतासद तो वैसे तो उसके खुद के हैं बट लाज़ली लोगों को ऐसे लग रहा है कि वह कोई पता है नी तहरीक लेके आ गया है जमूरियत को लेके बट उसका अपना परसनल इंट्रेस्ट है पर आई थिंक वो जो इंकी गुगली है ना कि हम एक न दो शुक्तिजिस को फिर से कंसेडर किया जाएगा इस बिसकुशंस होंगी अन भीलावल गूटो प्रफ बिलावल गुटो प्रफ बिलावल गुटो था लॉट अपना बट लॉब्स लोगों को तो अपकिसान जैसी कंट्री से तो वैसे भी एक्सेट नहीं करेंगे थैसे But as such, it's too big of a country for anybody to even think of invading. Or, or I think that the army, at least as an institution, it is strong enough to defend its borders. But I think that Bhoran is going to be running, it's going to be growing, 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 but eventually they will be able to manage and they will be able to manage it. But of course, they will have to think about it in the long term. If you don't see that vision, then you will feel scared to be in India, that literally a time bomb is ticking. Of course, that's a different discussion altogether, we will go into it. But we don't, we, see, stable Pakistan has never been a boon for India, for sure. And when Pakistan is very stable, we don't get any positive effects to see it. In fact, Pakistan has always been the most vulnerable to us when it's stable. But again, okay, we don't have any desire, I don't have any Mother Teresa syndrome, like Sushant Sarin says, I will say, brother, they are our boon, and give them their boon, and give them their boon. Of course, India cannot afford an unstable Pakistan, beyond an extent. Absolutely. That those things go on at that level, that we are going to be a problem. But so far, so good. In fact, I think, in fact, I think, it works for us. . . . . . . . आफे बाद करिएगे जब पाकिस्टान की बात आती तो पाकिस्टान जब जिसके आपने हो दिख कर रहे है थे रहा कि यह इसidentsों की बात करें आ इस वी दो вкус पॉलिटीस्त इम्रान खान में नजर नहीं आती है तो इक्तिदार इसे निकलने के बाद, डिमोकरसी की बाद किस तरह से कर रहे हैं? यार, I don't know who कौन लोग हैं जो इसको बाई भी करते हैं कि वो डिमोकरसी की लडाई कर रहे हैं, मैंने कोई इंडियन जो स्ट्रीजिक थिंकर्स हैं, जो बड़े पॉपलर एडिटर्स भी हैं, उनके आटिकरते पड़े, कि इम्रान खान की जो लडाई है, वो डिमोकरसी की है, मतलब, it's beyond me, it gives me a brain freeze कि लोग इस तरह से सोच भी सकते हैं, ठीक है, अभी एक और कोई आनलिस्ट है, वो कोई मोधी गवर्मन को लेके उनका बड़ा कोई डिसलाइक है, पाकिसान में बड़े वो फेमस है, वो कोई एक अपना strategic चैनल चलाते हैं, चाइना पे बहुत ज़ाद करते हैं, मैं उनका भी उसन अनलिस सुन रही थी, और वो कह रहे थी कि, मतलब मुझे लगा कि जलो इंडिया में तो जो ये जो भी बोलते हैं, जादा तर मेरा उसके साथ इकतलाफ होता है, और मुझे लगता है कि यार ये जस बिकास इनकी इंडियन गर्मन के साथ बॉप स्खेस प्रॉड जी दिस प्रॉपर इंडियन गर्मन की नियुका का एंडियन के लिगताए लोज़की में प्रॉडर जा थी, प्रॉडरत जिए हमिम्रान गाना जैसा जो आदमी है उसको तो कभी मगैलोमेनेयाक हो यह नहीं सकता, उसके पास उतनी शौरत थी, उसक somebody who's been following this ruckus circus for years now I can safely tell you कि Imran Khan को बहुत ज़्यादा जरूरत थी पॉलिटिक्स की इम्रान खान का एक क्रिकेटिंग करियर आपका होता है but आप वो it's a limited career cricketers कब तर खेलते हैं ठीक है और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स how much money do they make right ये इंडिया में तो आप बहुत ऐसा बनाते है पाकिस्तान में कोई ऐसे avenues तो है नी और इम्रान खान के जमाने में तो बिलकुल भी नी थे तो उनकी क्या ही कोई net worth थी उन्होंने इतना पैसा कमाया उन्होंने फिलन्थ्रॉपी के नाम पे इतने you know millions को समेटा from the NRI community sorry from the overseas Pakistani community and as well as from many Indians you know Indians को इन्होंने बड़ा कोई इनके दोस्तों से यहां पे cricketers उन्होंने इनके लिए funds और रेस किये तो इम्रान खान ने बहुत पैसा बनाया है तो और इम्रान खान का मुखालिफ नहीं इम्रान खान को पसंद करता है उसके लिए बात करता है आगे जाके वो भी आपको बताएगा कि ते मैं इस मेगलोमेनिया को किसी की नहीं सुनता